What's up guys, क्या हाल है दोस्तों। march का महीना खत्म होने वाला है और एक फ़ोन के लिए हम रुके थे जो दोस्तों कल लॉन्च हो चुका है। तो आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे best smartphone under twenty thousand. और best का मतलब वही होता है दोस्तों जो आपकी नीड और रिक्वायरमेंट को फुलफिल कर सके। मतलब दोस्तों आप phone खरीद रहे हैं best gaming करने के लिए, best कैमरे के लिए, best परफॉर्मेंस के लिए, मम्मी डैडी को गिफ्ट करना है, गर्लफ्रेंड को गिफ्ट करना है या हमें गिफ्ट करना है, वैसे तो नहीं करेंगे लेकिन बोल दिए दोस्तों। तो बात है best phone, और best का मतलब वही होता है जो आपके रिक्वायरमेंट को फुलफिल कर सके। तो दोस्तों इस सब कैटेगरी में तो बहुत सारे phone आते हैं, लेकिन दोस्तों हम आपको ज़्यादा घुमाएंगे फिराएंगे नहीं, डायरेक्ट मुद्दे में और पॉइंट टू पॉइंट बात करेंगे। तो सबसे पहला phone दोस्तों आता है गेमर के लिए। अगर आप gaming करना चाहते हैं और आपको आठ जी बी का रैम चाहिए, best camera phone चाहिए और best डिस्प्ले चाहिए और इन हैंड फील ज़बरदस्त हो, तो आप दोस्तों ले लीजिए। अगर आप गेमर है दोस्तों तो under ट्वेंटी थाउजेंड में वन ऑफ the best और सबसे तगड़ा फाइव जी phone अगर बोलेंगे तो infinix zero five G. ये जो phone है दोस्तों ये वन ऑफ the best है। पंच होल डिस्प्ले के साथ दोस्तों ये आता है, ट्रिपल रियर camera देखने को मिलता है और डिजाइन इसका काफी खूबसूरत सा है। लेकिन आप इन्फिनिक्स का phone सोचकर ये मत सोचिए कि ये चमन phone है। सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं इसके प्रोसेसर। डायमेंसिटी नाइन हंड्रेड का प्रोसेसर है जिसका एंटूटू बेंचमार्क स्कोर दोस्तों चार लाख पैंतालीस हजार पचास हजार के करीब आता है। जितने भी phone मैं बताने वाला हूं सबसे ज्यादा एंटूटू बेंचमार्क स्कोर इसका आता है। दूसरा चीज आठ जी बी रैम यहां पर देखने को मिलता है दोस्तों, U F S two point one का सपोर्ट है और L P D D R four X वाला रैम है। यहाँ पर दोस्तों बात करते हैं इसके डिस्प्ले की। डिस्प्ले जो है दोस्तों इसमें दिया गया है यहाँ पर I P S L C D display six point seven inch का, लेकिन वन ट्वेंटी हर्ट्ज का डिस्प्ले दिया गया है और टू फोर्टी हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर बात करते हैं अब इसके कैमरे की। कैमरे में दोस्तों ये बहुत ही तगड़ा है। अड़तालीस मेगापिक्सल का मेन सेंसर है, तेरह मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड है। दोस्तों इस प्राइस रेंज में तेरह मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कोई दूसरा phone नहीं देता है। तो यहां पर बात करते हैं दोस्तों थर्ड जो है दो मेगापिक्सल का मैक्रो और डेप्थ बोल सकते हैं उसको, सोलह मेगापिक्सल का सेल्फी camera, पाँच हज़ार मिली एम्पियर our की बैटरी, तैंतीस वाट का फास्ट चार्जिंग। लेकिन दोस्तों gaming के लिए आठ जी बी रैम और एक सौ अट्ठाईस जी बी इंटरनल मेमोरी आपको मिल रहा है, तो और क्या चाहिए। Dimensity nine hundred AnTuTu benchmark score साढ़े चार लाख पाँच लाख के करीब आता है। तो ये phone दोस्तों उन्नीस हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये में वन ऑफ the best है gaming के लिए। इससे तगड़ा phone under ट्वेंटी थाउजेंड में नहीं बोलूंगा। हाँ पोको एक्स थ्री प्रो है, लेकिन दोस्तों उसका नाम इसलिए नहीं लेंगे क्योंकि वहां पर फोर जी है और आपको दोस्तों फाइव जी चाहिए, क्योंकि दोस्तों दो हज़ार बाईस चल रहा है और मैं अपने बाइंग गाइड में ये चीज़ बोल चुका हूं कि पंद्रह हज़ार से ऊपर अगर आप पैसा फंसा रहे हैं तो फ्यूचर रेडी phone लीजिए, फाइव जी phone लीजिए। और वैसे भी दोस्तों दो हज़ार बाईस में फाइव जी इंडिया में आ ही जाएगा तो आप यूज़ भी कर सकेंगे। इसलिए दोस्तों ऐसा phone लीजिए कि दो ढाई साल तो आपको चलाना ही है, तो इसीलिए gaming के लिए infinix zero five G ये दोस्तों वन ऑफ the best रहेगा। यहाँ पर आपको gaming मिलेगा, best camera मिलेगा और ज़बरदस्त डिस्प्ले और इन हैंड फील भी ज़बरदस्त मिलेगा। तो ये phone दोस्तों आप कंसीडर कर सकते हैं और ले सकते हैं अगर आप गेमर हैं तो। चलिए दोस्तों बात करते हैं दूसरा कैटेगरी। दूसरा कैटेगरी उन लोगों का होता है या हमारे जैसे लोगों का होता है जिनको चाहिए एक जबरदस्त camera, one of the best camera, best of the best camera और दोस्तों एमोलेड डिस्प्ले, और यहाँ पर फास्ट चार्जिंग मिल जाए तो ज़बरदस्त होगा। तो यहाँ पर दोस्तों दो phone आते हैं, एक का नाम मैं नहीं लेना चाहता इसलिए दोस्तों क्योंकि वो एक फोर जी phone है, लेकिन आपको अगर वन ऑफ the best और तगड़ा का तगड़ा दोस्तों एकदम ज़बरदस्त camera चाहिए तो आप ले सकते हैं Redmi Note ten Pro Max। बस दोस्तों इसमें ये खराबी है कि इसका जो प्रोसेसर है स्नैपड्रैगन सेवन थर्टी टू जी वाला, वो दोस्तों प्रोसेसर ज़बरदस्त है लेकिन फाइव जी नहीं है, तो इसलिए मैं उसको नहीं लिया। यहाँ पर दोस्तों उसके बड़े भाई अभी अभी लॉन्च हुआ है दोस्तों, या फिर बेटा बोल सकते हैं, Redmi Note eleven Pro Plus five G। ये जो phone है दोस्तों बीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे, इक्कीस हज़ार में मिलता है, एक हज़ार रुपये बढ़ जाइए। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा दोस्तों one of the best camera. लेकिन सबसे पहले बात करते हैं इसके डिस्प्ले की। यहाँ पर दोस्तों डिस्प्ले जो आता है पंच होल डिस्प्ले के साथ आता है दोस्तों। यहाँ पर डिस्प्ले जो है इसका सिक्स पॉइंट सेवन इंच का super AMOLED display one twenty hertz के साथ आता है, मतलब डिस्प्ले आपको जबरदस्त मिलता है। बात करते हैं दोस्तों इसके प्रोसेसर की, स्नैपड्रैगन सिक्स नाइंटी फाइव का प्रोसेसर है जिसका एंटूटू बेंचमार्क स्कोर साढ़े तीन लाख से चार लाख के बीच में आता है। यहाँ पर दोस्तों बात करते हैं इसके कैमरे की, एक सौ आठ मेगापिक्सल का मेन सेंसर दिया गया है, आठ मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और दो मेगापिक्सल का डेप्थ, और यहाँ पर दोस्तों सोलह मेगापिक्सल का सेल्फी camera दिया गया है, पाँच हज़ार मिली एम्पियर our की बैटरी और सिक्सटी सेवन वाट का फास्ट चार्जिंग। तो ये हुई पूरी स्पेक्स ये। लेकिन दोस्तों इस phone में एक प्रॉब्लम है, अगर आप दोस्तों फोर के वीडियो को रिकॉर्ड करना चाहेंगे तो ये जो प्रोसेसर है दोस्तों कैपेबल नहीं है फोर के वीडियो में। तो दोस्तों आपको फोटो क्लिक करने में आपको one of the best one zero eight megapixel का सेंसर मिलेगा, लेकिन दोस्तों वीडियो रिकॉर्डिंग करने जाएंगे तो फोर के तक का वीडियो यहाँ पर सपोर्ट नहीं करता। तो ये चीज़ जो सही था मैंने आपको बता दिया। वैसे दोस्तों अगर आपको best camera चाहिए, one of the best camera चाहिए तो Redmi Note ten Pro Max से best camera under twenty thousand में आपको देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन वो एक फोर जी phone है और ये जो है दोस्तों फाइव जी phone है, फ्यूचर रेडी phone है। तो दोस्तों इसको आप ले सकते हैं, कंसीडर कर सकते हैं। एमोलेड डिस्प्ले इसका वन ऑफ the best है, जो Redmi Note ten Pro और Pro Max में दिया गया था वही सेम दोस्तों डिस्प्ले यहाँ पर दिया गया है। ट्वेल्व हंड्रेड नीट्स का पिक ब्राइटनेस दिया गया है और भी बहुत सारी चीज़ है दोस्तों। और सिक्सटी सेवन वाट का फास्ट चार्जिंग, मतलब दोस्तों चालीस मिनट में ये दोस्तों आपका बैटरी को फुल चार्ज कर देगा। तो यहाँ पर दोस्तों ये phone को आप कंसीडर कर सकते हैं अगर आपको one of the best camera चाहिए तो। चलिए दोस्तों बात करते हैं आप एक ऑलराउंडर phone. अगर दोस्तों आप ऑलराउंडर बंदे हैं और आप दोस्तों ऑलराउंडर आपकी नीड है, मतलब आप gaming भी करते हैं, आपको camera भी चाहिए, एमोलेड डिस्प्ले भी चाहिए, गर्लफ्रेंड को भी शो करना है और भी शो ऑफ करना है, तो दोस्तों आप ले सकते हैं। कल ही लॉन्च हुआ है पोको एक्स फोर प्रो। ये जो phone है दोस्तों आपको क्यों लेने बोल रहा हूँ, क्योंकि दोस्तों ये Redmi Note eleven Pro Plus के जैसा सेम phone है दोस्तों, बस यहाँ पर एक चेंज है, वहाँ पर वन ज़ीरो एट मेगापिक्सल का camera और यहाँ पर सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का। बाकी दोस्तों सब कुछ सेम है और डिज़ाइन थोड़ा सा अलग है दोस्तों। यहाँ पर जो camera का जो कटआउट है उसको थोड़ा बढ़ाकर लंबा कर दिया गया। तो बात करते हैं इसमें क्या है, स्नैपड्रैगन सिक्स नाइन्टी फाइव का प्रोसेसर है। यहाँ पर दोस्तों जो मिलता है आपको डिस्प्ले सिक्स पॉइंट सेवन inch का super AMOLED display one twenty hertz के साथ। जो camera है दोस्तों इसका चौंसठ आठ दो मेगापिक्सल का, सोलह मेगापिक्सल का सेल्फी camera, पाँच हज़ार मिली एम्पियर our की बैटरी और सिक्सटी सेवन वाट का फास्ट चार्जिंग। तो दोस्तों ये जो phone मिलता है आपको अठारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में दोस्तों, मतलब उन्नीस हज़ार में आपको ये दोस्तों phone जो मिल जाएगा वन ऑफ the best मिल जाएगा, ऑलराउंडर phone मिल जाएगा दोस्तों, ग्लास बिल्ड के साथ आता है और देखने में काफ़ी खूबसूरत लगता है। तो ये phone दोस्तों ऑलराउंडर बंदे हैं, आपको ऑलराउंडर चीज़ चाहिए तो दोस्तों ये phone ले लीजिए, वरना दोस्तों आपको अगर एक सौ आठ मेगापिक्सल का गेम करना है तो आप ले सकते हैं दोस्तों Redmi Note eleven Pro Plus five G। तो दोस्तों ये तीन phone हुए जो दोस्तों वन ऑफ the best, और इससे best दोस्तों अभी तक का phone नहीं है under ट्वेंटी थाउजेंड में। हाँ आप बोलेंगे रियलमी का phone नहीं लिया तो रियलमी का कौन सा phone ले, आप ही कमेंट में बता दीजिए, क्योंकि रियलमी नाइन प्रो अगर आप लेंगे दोस्तों तो वो मिल जाएगा, लेकिन उसमें camera सही नहीं है, I P S display वगैरह, और प्रो प्लस जो है दोस्तों पच्चीस हज़ार तक का चल जाएगा। और यहाँ पर बात करते हैं रियलमी नाइन स्पेशल एडिशन दोस्तों, तो उसमें आपको I P S L C D display मिल रहा है, तो किसको ले, इसलिए दोस्तों मैंने ये तीन phone चूज़ किया है। आप ये मत समझिएगा कि रेडमी रेडमी कर रहा है, जो दोस्तों कैपेबल है वही मैंने बताया। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए, ना मेहमान हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, और आपको समझ में आया हमारी वीडियो तो दोस्तों वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ, शेयर की आपकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। जल्द से जल्द हमारा हमें और हमारे चैनल को दोस्तों पुश करिए आप पीछे से। चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।